Good morning dear friends, welcome back to my YouTube channel Learning Brightly में आपका स्वागत है। तो सबसे पहले मैं अपने प्रभु का नाम लूंगा, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, शुरू करते हैं आज का काम। दोस्तों हमने लास्ट वीडियो में सीखा था the use of is am are, जिसमें मैंने आपको लास्ट में बताया था कि आपको WH-FAMILY के कुछ वर्ड्स ज़रूर याद करने हैं, और ये वर्ड्स कितने हैं? नो। और ये एक तरह से वोकेबलरी का भी काम करेंगे। सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि इनके मीनिंग क्या है। व्हाट का मतलब क्या, वाई क्यों, व्हेन कब, हाउ कैसे, विच कौन सा या कौन सी, वेयर कहाँ, हु कौन, हुम किसे, हुज किसका। दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर कभी-कभी थोड़ा शोर आया तो उसके लिए प्लीज़ आप एडजस्ट करें, ठीक है। और let's revise simple negative interrogative. एक बार सिंपल नेगेटिव और इंटेरोगेटिव पर नज़र डाल लेते हैं ताकि आपकी रिवीजन भी हो जाए। हमने स्टार्ट किया था the use of is am are, subject is am are और लास्ट में ऑब्जेक्ट। सिंपल सेंटेंसेस के लिए क्या करना है आपको, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब लिखनी है, is am are में से एक, फिर लास्ट में ऑब्जेक्ट। जैसे आई, आई के साथ am, I am fine, you, you के साथ आर, यू आर ओके, इन तीनों में से एक लिखना है दोस्तों। We are friends, we are friends, we के साथ are, they are students, they के साथ आर। ये मैं आपकी रिवीजन भी करा रहा हूँ, जिस जिसने याद किया है उसको अच्छे से क्लियर भी हो रहा होगा ये सब। ही इज राहुल, ही के साथ is, she is Madhuri, she के साथ is, it is a mobile, it के साथ is, Ram is my friend, Ram के साथ is, Ram is a singular यानी कि एक वचन। नेगेटिव में दोस्तों आपको क्या करना है, subject plus is am are, is am are के बाद not put करना है, लास्ट में ऑब्जेक्ट लिखना है। जैसे I am not fine, I am helping verb के बाद नॉट लगाना है। You are not okay, you are, you helping verb क्या है आर, आर के बाद नॉट लगाना है। We are not friends, we are, are के बाद नॉट लगाना है। They are not students, they are, are के बाद नॉट, यानी कि आपको मेन हेल्पिंग वर्ब्स के बाद नॉट का यूज करना है, तो आपका नेगेटिव सेंटेंस क्लियर हो जाएगा। और एग्जाम्पल है इसमें, he is not Rahul, she is not Madhuri, it is not a mobile, Ram is not my friend. I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। चलते हैं हम नेक्स्ट इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के लिए। इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इसका हम यूज़ करते हैं जब हम किसी से क्वेश्चंस पूछते हैं, यानी कि प्रश्न पूछते हैं।
और दोस्तों मैंने आपको ये भी बताया था कि वोकैब्स वर्ड मीनिंग जो भी मैंने पिंक कलर से अंडरलाइन किए हैं वर्ड्स, ये आपके वर्ड मीनिंग का काम करेंगे। अभी हम बस सेंटेंस बनाना सीख रहे हैं और थोड़े थोड़े वर्ड मीनिंग याद करना सीख रहे हैं। मैं आपको इसके अलावा भी एक्स्ट्रा वर्ड मीनिंग दूंगा, ठीक है। जैसे इंटेरोगेटिव में क्या होगा, सबसे पहले आप is am are लगा लेंगे, फिर सब्जेक्ट, फिर ऑब्जेक्ट। जैसे कि एम आई फाइन, आई के साथ क्या लगाना है आपको तीनों में से, is am are में से आपने लगाया एम, एम आई फाइन, क्या मैं ठीक हूँ। Are you okay, subject क्या आपका you, is am are में से क्या लगाना है आपको आर, आर यू ओके, क्योंकि सिंपल में हम लिखते हैं यू आर ओके, नेगेटिव में यू आर नॉट ओके। जब हम क्वेश्चन बनाएंगे are you okay, are we friends. Next sentence था is he Rahul, is she Madhuri, is it mobile. तो दोस्तों हमने लास्ट क्लास में ये सीखा था। चलिए अब WH-FAMILY जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि नो वर्ड्स होते हैं, अब थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं जिससे कि आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगा कि अब तक आपने क्या सीखा है। Practice of is am are, just wait. Okay dear friends, अब हम करते हैं थोड़ी सी प्रैक्टिस जिससे कि मान लो आपको सारे के सारे सेंटेंसेस अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। जो भी अब तक आपने सीखा है, सिंपल सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस और इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस जो अभी हमने सीखे हैं, और इसके बाद मैं आपको WH-FAMILY सेंटेंसेस सिखाऊंगा। ये हमने 9 वर्ड्स लिखे हैं, तो लेट्स स्टार्ट प्रैक्टिस। जैसे हम एग्जाम्पल लेते हैं, आर यू ओके, क्या आप ठीक हो। आंसर अगर आप सिंपल देना चाहते हैं तो आप लिखेंगे येस आई एम ओके। अगर आप नेगेटिव आंसर देना चाहते हैं, no I am not okay. Dear friends, आपको ये ध्यान रखना है जब भी आप आंसर देंगे आप येस और नो जरूर लिखेंगे, क्योंकि ये सिंपल इंटेरोगेटिव है। एक सेंटेंस में स्टैंडर्ड लगता है। जैसे are you okay, yes I am okay, ये आपका simple sentence. No I am not okay, ये आपका नेगेटिव सेंटेंस, और ये जो आपने सिंपल इंटेरोगेटिव सीखा है। उसके बाद is it a bag, yes it is a bag, no it is not a bag. Are you well, क्या आप ठीक हैं, अक्सर हम पूछते हैं क्योंकि इसमें सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों हैं। और WH-FAMILY का हम यूज कहाँ करते हैं, जहां पर हमें ऑब्जेक्ट नहीं पता होता, और स्पेशली हु का यूज हम करते हैं जब हमें सब्जेक्ट नहीं पता होता। जैसे next example, is it a table, yes it is a table, no it is not a table. तो डियर फ्रेंड्स, दोस्तों मुझे लग रहा है कि आपको समझ आ रहा है कि आपने सिंपल सेंटेंस सीखा, नेगेटिव सीखा, उसके बाद इंटेरोगेटिव। अब हमने तीनों सेंटेंसेस को एक साथ यूज किया है, जिससे हमें पता लग रहा है कि हम इसे अच्छे से सीख चुके हैं। प्रैक्टिस सेंटेंसेस में और भी हैं, जैसे आर यू teacher? Yes, I am teacher. जैसे आपसे डायरेक्ट कोई पूछता है क्या आप टीचर हैं, आर यू टीचर? आप इसके अंदर ए भी लगा सकते हैं अगर आप लगाना चाहें। Are you a teacher? Yes, I am a teacher. या no, I am not a teacher. Okay, जैसे नेक्स्ट, इज ही डॉक्टर? क्या वो डॉक्टर है? Yes, he is doctor. No, he is not doctor. अगर आप चाहें तो आप इसमें ए भी लगा सकते हैं। Is he a doctor? Yes, he is a doctor. No, he is not a doctor. As you wish. Is she a housewife? मैंने बोला आपको डायरेक्ट भी बोल सकते हैं आप लगाना चाहें तो। Yes, she is a housewife. No, she is not a housewife. It ups to you. Next, are we friends? Yes, we are friends. No, we are not friends. Are they friends? Yes, they are friends. No, they are not friends. Next, दोस्तों मैंने आपके लिए इतने सेंटेंस लिखे हैं कि आपको किसी भी टीचर की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके अंदर जोश है, जुनून है, तो आप सीख सकते हैं। कहते हैं हम अपने पेट को तो रोज़ खिलाते हैं, क्यों ना हम अपने दिमाग को खिलाएं, क्योंकि पेट तो रोज़ भरता है और सुबह खाली हो जाता है, लेकिन दिमाग को खिलाएंगे तो हमारे लिए बहुत अच्छा है। एटलीस्ट हम अपने लिए नहीं, अपने दोस्तों के लिए, अपने नियर और डियर वन के लिए कुछ कर सकते हैं अगर हमारी इंग्लिश अच्छी हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Is it a chair? Yes, it is a chair. No, it is not a chair. Word meaning, it means chair. Simple sentences के अकॉर्डिंग, यानी कि it is a chair. No, it is not a chair. Is it a 20 rupees coin? Yes, it is a 20 rupees coin. No, it is not a 20 rupees coin. Are you hungry? Yes, I am hungry. No, I am not hungry. Are you thirsty? Yes, I am thirsty. No, I am not thirsty. Is he clever? Yes, he is clever. No, he is not clever. More sentences for practice. Is she smart? Yes, she is smart. No, she is not smart. Smart का मतलब यहाँ पर जो बहुत ही होनहार है, इंटेलिजेंट है। स्मार्ट का मतलब चालाक भी होता है। तो इसके मीनिंग दो दो हैं, आप जिसमें लेना चाहें उसको ले सकते हो। जैसे क्लेवर के लिए यूज़ करना, इज ही स्मार्ट और इज शी स्मार्ट, ठीक है। और कोई अपने काम को अच्छे से करता है तो उसको भी हम बोलते हैं yes he is very smart, she is very smart. तो आप जैसा चाहें वैसा ले सकते हैं। जैसे is she beautiful? Yes she is beautiful. No she is not beautiful. Are you intelligent? कई जने ये भी बोलते हैं are you an intelligent. So it ups to you the way you speak, the way you use. Yes I am intelligent. No I am not intelligent. Are you innocent? Yes I am innocent. No I am not innocent. So dear friends, अब तक हमने सिंपल, नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के काफ़ी सारे एग्जाम्पल सीख लिए हैं।
आप इसे अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ करें और मुझे पूरा विश्वास है कि आप धीरे धीरे अच्छे से सीख जाएंगे। बस आपको क्या करना है, टाइम देना है, फोकस करना है और हैबिट डालनी है। ये तीन मूल मंत्र हैं किसी भी चीज़ को करने के, टाइम, फोकस और आदत। ठीक है, so thank you so much, आज के लिए इतना ही। Thank you so much for listening to me attentively and carefully. तो हम कल मिलते हैं इसी समय इसी वीडियो के साथ अपने इस YouTube channel पर Learning Brightly. सो दोस्तों, मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरी नई वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को क्लिक करें। Thank you so much and have a nice day.